अस्सलाम वालेकुम students, welcome back to my channel educational tips. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बच्चे बिल्कुल ठीक होंगे। तो बच्चों, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ unit no one ecology. इसके मैं आपके साथ आज लास्ट इसकी unit no 1 की लेक्चर का reading के अंदर सबसे लास्ट जो हमारा लास्ट लेक्चर होगा और जो मैं आपके साथ इसके टॉपिक शेयर करने जा रही हूँ वो हमारे पास changes in the ecosystem and its effect और दूसरा है positive impact of human on ecosystem. ठीक है, तो चलिए सबसे पहले अपना पहला लेक्चर स्टार्ट करते हैं और ये आप सब बच्चे अपना पेज नंबर ओपन कर लीजिए, page number fourteen. Page number fourteen के ऊपर आ जाते हैं तो हमारे पास टॉपिक स्टार्ट होता है and our first heading is changes in the water supply. Water is the medium of life. Medium of life it means के वाटर जो है हर किसी के लिए असेंशियल uh, है। हर किसी एक हर जानदार के लिए पानी का एक बहुत बड़ा अहम किरदार है। हर जानदार को वाटर चाहिए, पानी चाहिए। All form of life directly depend on water availability. हर तरह की ज़िंदगी जो है वो डिपेंड करती है पानी के ऊपर। हर तरह का जानदार पानी उसके लिए असेंशियल है, यानी ज़रूरी है। Aquatic life on earth is ninety percent. पानी के अंदर जो ज़िंदगी गुजार रहे हैं वो नाइन्टी परसेंट चीज़ें नाइन्टी परसेंट चीज़ें हमारे पास पानी के अंदर है। Forest, wetland and grassland are are critical part of the global water cycle. Forest है हमारे पास, वेटलैंड यानी गीली गीली ज़मीन जो होती है, और साथ साथ ग्रास लैंड यानी जितने भी हमारे पास ज़रख़ीज़ ज़मीन है उसके अंदर तो वाटर है ना, ठीक है। However ecosystem are affected by floods and droughts. Flood कहते हैं सैलाब को और ड्रॉट कहते हैं यानी खुश्क साली को। तो वो कह रहे हैं हमारे पास हमारे जो इकोसिस्टम है यानी हमारी जो इन्वायरमेंट है वो दो तरह से भी इफेक्टेड भी है पानी की वजह से, एक सैलाब और दूसरा खुश्क साली, ठीक है। Human impact on ecosystem has disturbed natural water cycle. लेकिन ह्यूमन इंसानों ने इंसानी एक्टिविटीज़ की हमारी एक्टिविटीज़ की वजह से ये जो पानी है ना इसकी जो आ, ये कहते हैं इसका कंट्रोल है, हम इंसानों ने अपनी हमारी एक्टिविटीज़ ऐसी होगी कि ये वाटर साइकिल का जो सिस्टम है ना ये डिस्टर्ब होता चला जा रहा है। The justified use of water and treatment of sewage water can have a positive effect on ecosystem. अब वो कह रहे हैं कि वाटर के यूज में यूज़ और इसकी सीवेज वाटर की ट्रीटमेंट को इसका हमारे इन्वायरमेंट के अंदर एक पॉजिटिव इम्पैक्ट भी है। इंट्रोडक्शन ऑफ न्यू पॉपुलेशन। अब इसके अंदर हम लोग ये इसकी सेकंड हेडिंग है देखते हैं इसके अंदर क्या कह रहे हैं। अब वो कह रहे हैं living organism are adapted to their environment, यानी जो हमारे पास जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है हर कोई एक स्पेसिफिक एनवायरनमेंट के अंदर एक स्पेसिफिक माहौल के अंदर एक स्पेसिफिक उसके जो बॉडी के लिहाज से उसके लिहाज से अकॉर्डिंग जो एनवायरनमेंट सूटेबल है वो उस एनवायरनमेंट में रह रहा है। Introducing species are introduced uh, species are new organism brought into the ecolo ecological environment. यानी कि कुछ हमारे पास स्पीशीज ऐसे भी हैं जो कि अभी तक हमारे पास uh, उनका प्रॉपर तौर पर पता नहीं चला कि ये हमारे एनवायरनमेंट में एग्जिस्ट करती हैं या नहीं करती। जब उनको हम लोग इंट्रोड्यूस करवाते हैं या हमें उनको उनके बारे में पता चल जाता है तो उनको हम लोग कह देते हैं ये न्यू स्पीशीज़ हमारे एनवायरनमेंट में इंट्रोड्यूस हुई हैं। If introduced species can't can't adapt to new environment it will not survive. अगर वो जो न्यू स्पीशीज़ जो एक न्यू ऑर्गेनिज्म जो हम हमने शो करवाया कि हाँ ये भी ये भी एक जानदार जानदार चीज़ है। अगर वो किसी स्पेसिफिक एनवायरनमेंट के अंदर सर्वाइव नहीं करती, ठीक है, तो उसकी क्या होगा, ऑटोमेटिकली उसकी डेथ हो जाएगी। However if that species find a way to survive, it will affect the other species already living there. इसका अगर और अगर वो वो स्पीशी उस एनवायरनमेंट के अंदर उस एनवायरनमेंट के अंदर सर्वाइव कर जाती है, ज़िंदा रह जाती है, तो इसका मतलब ये है कि उस स्पीशी से मुंसलिक जो जितनी भी उसकी जो पैदावार है, जैसे अगर हम लोग कहते हैं बटरफ्लाई है, बटरफ्लाई को एक जगह पर डिस्कवर किया गया, ठीक है, तो उसको वो सर्वाइव कर गई, तो इसका मतलब है कि बाकी बटरफ्लाइज भी इर्द गिर्द रह रही होंगी। It may result in death of one or more native species. With the passage of time ecosystem will reach to a new equilibrium. ठीक है, आहिस्ता आहिस्ता करके जब एक चीज़ ज़्यादा बढ़ना शुरू हो जाए तो और एक चीज़ को हम लोग डिस्कवर करें, एक चीज़ मर रही है दूसरी चीज़ आ रही है, तो एक इसका रिजल्ट क्या होगा, एक टाइम ऐसा आएगा जहाँ पर हमारे पास एक न्यू चीज़ सामने आ जाएगी, एक न्यू माहौल सामने आ जाएगा। Next coming towards hunting. Hunting यही मतलब इसका इसका तो हम लोगों को बचपन से पता है, शिकार करना। Nature has a delicate balance and human hunting can have an impact on that natural balance. वो कह रहे हैं कि नेचर के अंदर ना एक स्पेसिफिक बैलेंस है कि इतने अमाउंट में में शिकार हो रहा है और इतने अमाउंट पे चीज़ें सर्वाइव कर रही हैं, ठीक है। और इस इस बैलेंस के अंदर ना ह्यूमन का भी एक बहुत बड़ा, इंसानों का भी एक बहुत बड़ा किरदार है, क्योंकि इंसान शिकार करते हैं, ठीक है। It is one of the cause of the species extinction. और हाँ ये भी है, एक्सटिंक्शन यानी ख़त्म होना जा ख़त्म होते चले जाना। और इस हंटिंग ही की वजह से हमारे पास कुछ ऐसे स्पीशीज़ हैं जो कि हमारे पास रेयर होते चली जा रही हैं, कम होते जा रही हैं। If a predator is hunting they their prey will increase in number. अगर किसी प्रीडेटर की हंट हो रही है, जैसे अगर हम लोगों के यहाँ ज़्यादातर शिकार जो हो रहे होते हैं, अगर वो उस जो हम लोग जिस चीज़ को शिकार कर रहे हैं, ठीक है, उस चीज़ का, फॉर एग्जाम्पल खरगोश है, रैबिट है, उसका शिकार हम ज़्यादा कर रहे हैं, ठीक है, तो वो एक प्रीडेटर भी है, ठीक है, तो रैबिट क्या होगा, रैबिट्स की तादाद कम होती चली जाएगी और रैबिट चीज़ जो खाता होगा उसकी तादाद ज़्यादा होती चलेगी, यानी रैबिट जिस चीज़ का शिकार करता होगा उसकी चीज़ ज़्यादा होती चली जाएगी। The decrease in the size of one population increase in the other will change the ecosystem. जब एक चीज़ की तादाद कम हो रही हो और दूसरी चीज़ की तादाद ज़्यादा होती चली जा रही हो, तो उसका नतीजा क्या होता है कि हमारा जो माहौल होता है उसके अंदर कुछ ना कुछ इन चेंजेस आना शुरू हो जाती हैं। The next our heading is migration. यानी एक माइग्रेशन से हम लोग को ये बात समझ आती है कि एक जगह से चीज़ जब दूसरी जगह जा, जा चली जाती है, जिसमें से बर्ड्स हैं वो विंटर में कोई और आप लोगों को बर्ड्स नजर आ रहे होंगे, समर में कुछ और होते हैं थोड़े से, ठीक है, यानी परिंदे भी तो एक जगह से दूसरी जगह शफल होते हैं, ठीक है, तो इसको कहते हैं माइग्रेशन। अब कुछ ऐसे होते हैं जो कि विंटर एरियाज के अंदर रहते हैं, विंटर के अंदर वो सर्वाइव कर सकते हैं, तो वो जब उस उस ए, ए, वो सिर्फ वो सिर्फ विंटर के अंदर ही, मतलब जहाँ पर सर्दी होती है वो वहाँ पर शिफ्ट हो जाते हैं। जब उस जगह पे गर्मी आती है तो वो किसी और जगह पे, ऐसी जगह पे शिफ्ट हो जाते हैं जहाँ पे सर्दियाँ हो रही हों, ठीक है। Sometime animal migrate from one area to another to get better food sources.
अक्सर औकात एनिमल्स जो हैं वो एक जगह से दूसरी जगह शफल हो जाते हैं, शिफ्ट हो जाते हैं, ताकि उनकी उनको खुराक उनको मुहैया जो है वो अच्छी तरह से हो सके। Migration may alter the structure of already settled population. और माइग्रेशन का नतीजा ये भी होता है कि मतलब आप लोगों के सामने मौसमों में तब्दीली आ गई तो जानवरों में भी तब्दीली आ रही होगी, मुख्तलिफ तरह के जानवर एक जगह से बर्ड्स वगैरह शफल होते चले जाते हैं। अब आ जाते हैं positive impact of human on ecosystem. हम लोगों ने ये भी तो देख लिया कि हम लोगों ने किस तरह से तबाहियाँ मचाई हुई हैं। हम फ्लड्स कर रहे हैं, हमारे यहाँ हमारी वजह से फ्लड्स आ रहे हैं, हमारी वजह से ड्रॉट्स हो रहे हैं, इस तरह से प्लांट्स और एनिमल्स को मुख्तलिफ चीज़ों का सामना करना पड़ा है। अब हम लोगों ने भी तो कोई अच्छाई की होगी या हम लोग ऐसे ही आ रहे हैं, ठीक है। तो देखते हैं क्या है। A balanced ecosystem ensure that human being have have access to clean air, water and fertile land for agriculture. अब बैलेंस्ड इकोसिस्टम का मतलब ये भी है कि इंसान के पास एक अच्छी ताज़ा हवा भी हो, पानी भी साफ़ हो और साथ ही साथ उसकी जो लैंड है, ज़मीन है, वो फर्टाइल हो, यानी खेती बाड़ी के लिए अच्छी हो साबित हो सके। To save our planet diverse ecosystem a new a number of step are being taken. अपने हमारे हमारी अर्थ को साफ़ सुथरा रखने के लिए, इस, इसको पोल्यूटेड फ्री इन्वायरमेंट करने के लिए हम लोगों ने काफ़ी ज़्यादा स्टेप्स लिए। सबसे पहले जो स्टेप आता है वो हमारे पास रिफॉरेस्टेशन, रिफॉरेस्टेशन और डिफॉरेस्टेशन। डिफॉरेस्टेशन का मतलब है कि हम लोगों ने दरख्त वगैरह काटना शुरू कर दिए। रिफॉरेस्टेशन से हम लोगों को क्या बात आप लोगों को नजर आती है? मेरे दिमाग में भी एक ही बात आई होगी और आप लोगों के लिए भी, आप लोगों के दिमाग में भी एक ही बात आई होगी। री मतलब दोबारा से दोबारा से फॉरेस्ट लगाना शुरू हो जाए, प्लांटिंग ज़्यादा करना शुरू हो गई, ठीक है। Reforestation uh, is the plantation of tree where already exist forest have been destroyed by some causes. Reforestation का मतलब ये है कि दोबारा से वही दरख्त वही प्लांट लगाना जहाँ वहाँ पर, या मतलब ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट्स लगाना ताकि हमारे जो एयर है वो फ्रेश हो, पोल्यूटेड फ्री हो। It is very important as tree decrease toxic gases from the surrounding nature. और पौधों का तो हमारे यहाँ, प्लांट्स का तो हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है कि वो जितने भी हमारे पास हमारे एनवायरनमेंट में टॉक्सिक गैसेस होती हैं, हार्मफुल गैसेस होती हैं, उसको कम करते हैं, उसकी तादाद को कम करता है। Forest are natural carbon sink, और सिंक का मतलब होता है चूसने वाला। और फॉरेस्ट जो होते हैं, जंगलात जो होते हैं, ये तो ऑलरेडी वैसे ही कार्बन को अंदर लेते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा उसको अपने अंदर अब्जॉर्ब कर लेते हैं ताकि हमारा जो इन्वायरमेंट है वो पोल्यूशन फ्री रहे। By removing green house gas from the air planted forest can reduce global warming. अब अगर हमारे पास ज़्यादा ज़्यादा पौधे होंगे, ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट्स होंगे, ज़्यादा से ज़्यादा ग्रीनरी होगी, तो एज रिजल्ट क्या होगा? ग्लोबल वार्मिंग, यानी कि टेम्परेचर ज़्यादा से ज़्यादा हाई नहीं होगा, नॉर्मल टेम्परेचर होगा। गर्मियाँ भी एक लिमिटेड पीरियड के लिए होंगी, सर्दियाँ भी एक लिमिटेड पीरियड के लिए होंगी, ठीक है। Reforestation is solution of stopping soil erosion to maintain land quality. Soil erosion यानी कि ज़मीन के अंदर से फर्टाइलिटी, जो हमारे यहाँ यूँ कहते हैं कि हमारे यहाँ ज़मीन के अंदर ज़रख़ेज़ी ख़त्म होती चली जा रही है। अगर हम लोग ज़्यादा ज़्यादा ट्रीज लगाएंगे, ज़्यादा ज़्यादा प्लांटेशन करेंगे, तो उसका नतीजा क्या होगा? हमारे पास सॉइल दोबारा से फर्टाइल आना शुरू हो जाएगी। Forest support other plants and animal species that maintain ecosystem. Forest जो है बाकी प्लांट्स और एनिमल स्पीशीज को भी यूँ कहते हैं सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं कि वो इकोसिस्टम को प्योर रख सकें, ठीक है। उसके बाद हम लोग आ जाते हैं अफोरेस्टेशन। अफोरेस्टेशन, अब ये आप लोगों ने वर्ड, आप लोग कह रहे होंगे भी रिफॉरेस्टेशन तो बोल दिया डिफॉरेस्टेशन, अभी अफॉरेस्टेशन भी आ गया कोई वर्ड, देखते हैं अफॉरेस्टेशन अब क्या है। Afforestation is plantation of forest on land where there was no forest before. Afforestation एक का मतलब होता है कि एक ऐसी जगह पर जंगलात कायम करना, एक ऐसा जंगल कायम करना जहाँ पे पहले कभी कोई जंगल था ही नहीं, कोई पौधों का नामो निशान ही नहीं था। It is very useful to increase forest land in Pakistan as we have very low forest coverage. और पाकिस्तान के अंदर अगर हम लोग देखें तो यूँ कहते हैं कि आ, हमारे यहाँ ना फॉरेस्ट जंगलात लगाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पर हम लोगों के पास इतने ज़्यादा जंगलात नहीं है, इतने ज़्यादा ग्रीनरी नहीं है, ठीक है। और इस ग्रीनरी को मेंटेन करने के लिए, इस ग्रीनरी के लिए हम लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें, ज़्यादा से ज़्यादा प्लांटेशन करनी चाहिए। उसके बाद आ जाते हैं कंट्रोल ऑफ पॉपुलेशन। पॉपुलेशन के ऊपर कंट्रोल कैसे किया जाए। The additional addition of harmful substance in our environment is called population. हाँ, अब वो कह रहे हैं कि हमारे जब हमारे यहाँ एनवायरनमेंट के अंदर हार्मफुल चीज़ें ज़्यादा होना शुरू हो जाए तो उसको कहते हैं हम लोग पॉपुलेशन ज़्यादा होगी। The unjustified use of resources have damage environment badly. और ये जो हमारे पास जो जो रिसोर्सेज हैं, ये जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं, इनका बहुत रैपिडली इस्तेमाल करने से हमारे एनवायरनमेंट बहुत ज़्यादा ख़राब होता चले जा रहा है। ऐसा ऐसा करके हमारी एयर इतनी पोल्यूटेड हो गई है, हमारा एनवायरनमेंट इतना गंदा हो गया है। Major pollution causing substance are harmful gases and dust from factory. जो हमारे यहाँ हार्मफुल गैसेस हैं और जितना भी हम जितना भी जहरीला मादा है और इंडस्ट्री से निकल रहा है, फैक्ट्री से निकल रहा है, वो हमारे यहाँ एयर के अंदर जा रहा है, तो उससे हमारी एयर बहुत ज़्यादा और पोल्यूटेड हो रही है। स्मोक और पता नहीं क्या कौन को स्मोक और पता नहीं कौन कौन सी बीमारियाँ इस एयर की वजह से हो रही हैं। Polluted from power station, automobile, sewage from urban area, use of plastic. हम लोगों के यहाँ प्लास्टिक का यूज़ बहुत ज़्यादा हम लोग फ्रिक्वेंटली यूज़ कर रहे हैं, जबकि प्लास्टिक हम लोग को यूज़ नहीं करनी है। Air and water pollution have badly affected all form of life. However, many steps are taken to control population, which will ultimately help to conserve endangered species. अब वो कह रहे हैं कि एयर वाटर पोल्यूशन की वजह से हमारे यहाँ बहुत सी बीमारियाँ हो रही हैं, बहुत से हम लोगों को मसले मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। इसी वजह से हम लोगों ने काफ़ी ज़्यादा कुछ कुछ जो है हम लोगों ने स्टेप मेजर्स ली हैं जिसकी वजह से इस चीज़ को कंट्रोल किया जा सके। और जो हमारे पास इंडेंजर्ड हैं, यानी कुछ ऐसी जो चीज़ें हैं जो कि हमारे यहाँ ख़तरे में है, उनकी उनकी तादाद बहुत कम रह गई है उन चीज़ों की, उन लिविंग ऑर्गेनिजम्स की, उनको ख़त्म किया जा सके, यानी उनको बचाया जा सके उस चीज़ को। उस जिस वजह से हमारे यहाँ कुछ एनिमल्स हैं जो कि एक्सटिंक्ट होते चले जा रहे हैं, उनकी तादाद कम होती चली जा रही है, तो उनको दोबारा से उनकी एक तादाद उनकी ज़्यादा लाने की वजह से लाने को हम लोग प्रेफर कर रहे हैं, उसको बचाने उनको बचाने की कोशिश कर रहे हैं कि वो बिल्कुल ही ना ख़त्म हो जाए। अब आ जाते हैं हमारे पास सबसे पहला जो है वो control of air population, air air pollution के ऊपर कंट्रोल कर रहे हैं। The shift on clean energy source will help to reduce air pollution and reverse its effect on the environment. The use of wind power station and solar energy is replacing coal and oil power station. अब देखिए हम लोग सोलर एनर्जी यानी सोलर प्लेटें हमारे यहाँ ज़्यादा ज़्यादा यूज़ हो रही हैं, हम लोग विंड एनर्जी यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। इसके ज़रिए क्या होगा कि वो जो हम लोग कोल और ऑयल यूज़ करते थे अपने डेली यूज़ को करने के लिए, डेली डेली हमारे जो यूटिलाइजेशन थी उसको फुलफिल करने के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग सोलर प्लेटें लगा रहे हैं ताकि वहाँ से इलेक्ट्रिसिटी मिल सके। विंड विंड एनर्जी से विंड लगा रहे हैं, पैन वो लगा रहे हैं हम लोग, विंड पैनल्स लगा रहे हैं जिसकी वजह से इलेक्ट्रिसिटी मिलती है और उसके ज़रिए हम लोग अपनी इलेक्ट्रिक की रिक्वायरमेंट पूरी कर सकते हैं। Electric vehicle are becoming popular day by day. इसी तरह से इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर चलने वाली बाइक्स, कार्स, साइकिल्स, ये दिन ब दिन इनका शऊर लोगों को आता चले जा रहा है, जिसकी वजह से वो हम लोग पेट्रोल से जो हम लोगों का वो होता था कि धुआं आता था इलेक्ट्रिक बाइक्स के अंदर या इलेक्ट्रिक कार्स के थ्रू वो वो स्मोक प्रोड्यूस नहीं होती और जिसकी वजह से इन्वायरमेंट के अंदर पोल्यूशन कम होती चली जाएगी। फिर जो है हमारे पास वो सेकंड है जी control of power water pollution. Water pollution को कंट्रोल यानी पानी के, के अंदर जो गंदगी है उसको कंट्रोल भी किया जा रहा है। वो किस तरह से किया जा रहा है? Protection of clean water sources is a challenge, यानी पानी को साफ करना ये हमारे लिए बहुत बड़ा चैलेंज काम था। Water conservation, treatment of sewage from homes and industry and less use of plastic are key step to control the water water pollution. अब वो कह रहे हैं वाटर की कंजर्वेशन को यानी वाटर की यूटिलाइजेशन को लोग इस्तेमाल जो है वो ध्यान से करें, टूटी खुले ना छोड़ दें इस चीज़ को, इस तरह से सीवेज को वाटर को भी साफ़ सुथरा और इसी तरह से प्लास्टिक का इस्तेमाल कम करना, ये सारी चीज़ें कंट्रोल, ये जब हम लोग कम करना शुरू कर देंगे तो हमारे पास वाटर पोल्यूशन कम होना शुरू हो जाएगी। Thus more clean water will be available to keep ecosystem flourishing. इस तरह अगर हम लोग इन चीज़ों को कंट्रोल कर लें तो हमारे पास पानी ज़्यादा से ज़्यादा साफ मिलेगा। अब आ जाता है conservation of endangered species. Endangered species यानी मैंने आपको पहले भी बताया कि इंडेंजर्ड स्पीशीज़ वो स्पीशीज़ होती हैं जिनकी तादाद, जिनकी पॉपुलेशन बहुत कम रह गई है। Plants and animal maintain the health of the of an ecosystem. Plants और एनिमल्स जो हैं ये इकोसिस्टम को मेंटेन करने में बड़ा अहम किरदार अदा करते हैं। When a species become endangered it is a sign that the ecosystem is out of balance. और जब कोई स्पीशी की पॉपुलेशन बहुत कम होना शुरू हो जाती है तो एक साइन होता है कि हमारा जो इकोसिस्टम है, हमारा हमारा जो इन्वायरमेंट है, हमारा जो सर्कल है वो एक बहुत ज़्यादा ख़तरनाक मोड़ पे पहुंच चुका है। Government, N G Os, local communities and individual work together to contribute towards growing the population of the endangered species. फिर एन जी ओज और ये गवर्नमेंट वगैरह और बाकी ये जो इससे मुंसलिक जितने भी इदारे कायम किए गए हैं ये वर्क करते हैं उनके ऊपर ताकि उनकी पॉपुलेशन को दोबारा से मेंटेन किया जा सके। The awareness campaign aim to getting more people involved in the conservation work is a very effective. और फिर इसी तरह से एक कंपेन चलाई जाती है, इन लोगों को उस, उसके थ्रू अवेयर किया जाता है कि इनको इंडेंजर्ड नहीं होने देना, इनको बचाना है, इनका शिकार ना करें, इनको संभालें, या ये आप लोगों को जहाँ नज़र आएँ इनकी टुक लुक आफ्टर करें, ठीक है। और जैसे हमारे यहाँ पांडा आजकल पिछले दिनों आया हुआ था कि पांडा एक्सीडेंट में चले जाएगा ये वो और मारखोर वगैरह, इस चीज़ों की पिछले दिनों था कि न्यूज़ में आया आता था कि पहले के मारखोर हमारे यहाँ बहुत कम होता चले जा रहा है, पांडा कम होता जा रहा है, इनकी तादाद, इनके ऊपर अगर आप इनका शिकार वगैरह ना करें, और इस तरह की न्यूज़ आती थी, ठीक है। तो आप लोगों को तो ये थे इंडेंजर्ड स्पीशीज़ और ये सारा कुछ ये लेक्चर था। I hope so आपको आज का लेक्चर समझ आ गया होगा। अगर आज का लेक्चर आप सबको समझ आ गया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियोस को लाइक कर दीजिएगा और साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। इससे मेरी आने वाली हर लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। मिलती हूँ इस वीडियो में, दुआ में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।